आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। केंद्र सरकार ने जनजातीय समुदाय को वन क्षेत्रों में टिम्बर को छोड़कर कुछ अन्य उत्पादों की कटाई और संग्रहण की अनुमति दी। प्रदेश में जिला एवं जनपद पंचायत के अध्यक्षों का कार्यकाल आगामी चुनाव तक बढ़ा। खाद्यान्नों और जल्द खराब होने वाली वस्तुओं के परिवहन की सुविधा के लिए सरकार ने जारी किया किसान रथ मोबाइल ऐप। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या तेरह हजार के पार, राज्य में भी तेरह सौ से ज्यादा हुए मरीज। और फिल्म अभिनेता आशुतोष राणा और राजपाल यादव ने बढ़ाया पुलिसकर्मियों का उत्साह, पर्वतारोही मेघा परमार ने भेंट की स्क्रीन शीट। अब समाचार विस्तार से। गृह मंत्रालय ने कोरोना महामारी के कारण देश भर में लागू पूर्णबंदी के तहत जारी दिशा निर्देशों में रियायत देते हुए जनजातीय समुदाय को वन क्षेत्रों में टिम्बर को छोड़कर कुछ अन्य वन उत्पादों की कटाई और संग्रहण की अनुमति दी है। गृह मंत्रालय ने आज जारी एक आदेश में कहा है कि जनजातीय समुदाय और अन्य वनवासियों को बांस, नारियल, कोकोआ, मसालों की फसल के साथ साथ उसकी कटाई, प्रसंस्करण, पैकिंग, बिक्री और विपणन की भी अनुमति दी गई है। प्रदेश में वन विभाग कोरोना संक्रमण की रोकथाम में सक्रिय भूमिका निभा रहा है। विभाग द्वारा लॉकडाउन अवधि में विभिन्न स्तरों पर लगभग दो लाख मास्क, चालीस हजार सैनिटाइजर बॉटल, पचास हजार साबुन, छह हजार फूड पैकेट्स और अस्थायी क्वारंटीन सेंटर्स बनाने के लिए तीन हजार बांस बल्ले वितरित की गई है। वन विभाग के पंद्रह सौ बाईस कर्मचारी भी पुलिस और प्रशासन के साथ ड्यूटी कर रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि राज्य सरकार ने जिला एवं जनपद पंचायत के अध्यक्षों के कार्यकाल में वृद्धि का निर्णय लिया है। श्री चौहान ने जिला एवं जनपद अध्यक्षों के प्रतिनिधि मंडल से मुख्यमंत्री निवास पर चर्चा के दौरान बताया कि पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल में वृद्धि आगामी चुनाव होने तक के लिए होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि ये प्रतिनिधि प्रशासन और जनता के बीच एक अहम महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में कार्य करते हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना के कारण उत्पन्न वर्तमान परिस्थितियों में चुनाव कराना संभव नहीं है। संकट की इस घड़ी में ग्रामीण प्रतिनिधियों के उत्तरदायित्व को देखते हुए उनके कार्यकाल को बढ़ाया जाना आवश्यक है। इससे वे जनता और प्रशासन के बीच समन्वय बनाकर स्वतंत्र मन से कार्य कर सकेंगे। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने लॉकडाउन के दौरान खाद्यान्नों और जल्द खराब होने वाली वस्तुओं के परिवहन की सुविधा के लिए आज किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया। ये ऐप कृषि और बागवानी उत्पादों के परिवहन में सुगमता लाने के उद्देश्य से एनआईसी द्वारा तैयार किया गया है। उन्होंने कहा कि किसान रथ ऐप से देश में किसानों, किसान उत्पादक संघों और सहकारी समितियों को सुविधा होगी ताकि कृषि उत्पादों को बाजार तक ले जाने में उचित परिवहन सुविधा प्राप्त होने में आसानी होगी।
देश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस संक्रमण के 1007 नए मामले दर्ज किए जाने के साथ ही संक्रमितों की संख्या तेरह हजार तीन सौ सत्तासी पहुँच गई है। इस दौरान इस संक्रमण के कारण तेईस लोगों की मौत होने से मृतकों का आंकड़ा चार सौ सैंतीस हो गया। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से शुक्रवार सुबह जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक कोरोना वायरस का प्रकोप देश के बत्तीस राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों में फैल चुका है। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में कोविड 19 से संक्रमितों की संख्या आज बारह सौ निन्यानवे हो गई, जिसमें तिरसठ लोगों की मौत हो गई है। अब तक इस बीमारी से पैंसठ लोग स्वस्थ भी हुए हैं। जानकारी के अनुसार प्रदेश में इंदौर सबसे अधिक कोरोना से प्रभावित है, जहाँ इससे संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर आठ सौ बयालीस हो गई है, जिसमें सैंतालीस मरीजों की अब तक मौत हो चुकी है। वहीं संक्रमितों में इंदौर के बाद भोपाल का नाम आता है, जहाँ अब तक इस बीमारी से एक सौ छियानवे लोग संक्रमित हो चुके हैं। इसमें छह लोग अभी तक जान गंवा चुके हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि इंदौर में पुलिस प्रशासन सहित पूरा अमला जनप्रतिनिधियों, समाजसेवी संगठनों, मीडिया और जनता के सहयोग से पूरी मुस्तैदी से कोरोना के विरुद्ध लड़ाई में जी जान से जुटा हुआ है। हम इस लड़ाई को जल्द ही जीतेंगे और इसके लिए इंदौर देश में आदर्श स्थापित करेगा। उधर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने कहा है कि बुद्धिजीवी और जनप्रतिनिधि कोरोना के खिलाफ लड़ाई में अपना योगदान दें। उधर धार जिले में आज एक साथ चार लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव पाए जाने से जिले में अब तक कोरोना पॉजिटिव संक्रमितों की कुल संख्या दस हो गई है। होशंगाबाद के इटारसी में पॉजिटिव मरीजों की संख्या उन्नीस हो गई है। इटारसी के हाजी मंजिल से दो कोरोना पॉजिटिव केस मिलने के बाद एक और मरीज पॉजिटिव मिला है। उज्जैन में संक्रमितों की संख्या इकतीस हो गई है। अब तक संक्रमण से छह लोगों की मौत हो गई है। वहीं चार लोग कोरोना संक्रमण से मुक्ति पाकर स्वस्थ होकर घर जा चुके हैं। शिवपुरी जिले में भाजपा कार्यकर्ता मोदी कम्युनिटी किचन के माध्यम से भोजन के पैकेट जरूरतमंदों तक पहुँचा रहे हैं। इसके अलावा सूखा राशन भी बांटा जा रहा है। सागर में कलेक्टर प्रीति मैथिल नायक ने सामाजिक पेंशन की पात्रता रखने वाले व्यक्तियों को घर घर जाकर राशि वितरित करने के निर्देश दिए थे। रतलाम की पचासी वर्षीय सेवानिवृत्त शिक्षिका पुष्पलता शर्मा ने कोरोना महामारी से निपटने के लिए सरकार को पांच लाख रुपए भेंट किए हैं। खंडवा में अब तक लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले चार सौ चौवालीस वाहनों पर कार्रवाई की गई है। वहीं मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने कोरोना संक्रमितों की जानकारी दी।
आज दिनांक पॉजिटिव है बत्तीस है और कल जो रिपोर्ट आई वो सत्रह पॉजिटिव आई है, उससे पहले पंद्रह भरत पहले से ही थे, तो इस प्रकार से बत्तीस अपने यहाँ हो गए हैं और बत्तीस हॉस्पिटलाइज कर दिए हैं, उसमें दो डॉक्टर भी है। ये ज़्यादातर तो खेती से रिलेटेड हैं। लोकल जहाँ ज़्यादा हैं वो अपने अपने बिजनेस से संबंधित है, लेकिन जो पेरीफेरी में हैं जो छः आए हैं उसमें ज़्यादातर खेती करते हैं।
सीधी जिले में जिन प्रवासियों का क्वारंटीन टाइम पूरा हो गया है उनको मेडिकल चेकअप के बाद उनके गृहग्राम भेजा जा रहा है। उमरिया में लॉकडाउन का पालन करने की अपील के लिए पुलिस अधीक्षक के साथ निकले पुलिस बल का नगरवासियों ने स्वागत किया। नीमच में पीली कोठी को लॉकडाउन अवधि समाप्ति या अन्य आदेश तक अस्थायी कारागार घोषित किया गया है। टीकमगढ़ में समाजसेवी आगे बढ़कर जरूरतमंदों की मदद के साथ पशुओं को चारा पानी की व्यवस्था भी कर रहे हैं। पन्ना में डॉक्टर अभिषेक जैन ने कोल्ड ड्रिंक की बोतल से मास्क बनाया है। उनका कहना है कि ये मास्क फ्री में बन जाता है। ये मास्क कोरोना वायरस के संक्रमण से निपटने के लिए कारगर साबित हो रहा है।
चूँकि इसके फैलने के तीन रूट ही होते हैं, आई, नोज, माउथ। चूँकि हमारे पास पर्याप्त मात्रा।